वेलकम दोस्तों स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में दोस्तों आज का जो ये वीडियो है एक हमारे सब्सक्राइबर है हुनोंने हमसे ये पूछा था कि सर जो ये एप्लिकेशन्स होती है जो दो मिनट में लोन प्रोवाइड कराते हैं मैंने वहाँ पर लोन अप्लाइड किया था और लोन मैंने अप्लाइड किया ना तो मुझे पूरा पैसा मिला और मुझे पर डबल से डबल इंट्रेस्ट लगाकर मुझे पैसा वसूलने की बात है तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको इस चीज बताना चाहता हूँ देखे बहुत से आपके पास phone call भी आते होंगे messages भी आते होंगे कि इंस्टेंट लोन आपको मिलेगा दो मिनट में लोन मिलेगा without paper verification तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है कि company आपको पैसा देने के लिए बैठी हुई है without interest आपको पैसा देगी 0% interest पे आपको पैसा देगी ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है यह जो इस तरीके की बाते करते हैं वह fraud company होती है ठीक है तो इस चीज़ से आपको बचके रहना है इंसेंट अभी एक हमारे जो है client भी थे जिन्होंने एक 60,000 रुपे का loan apply किया था 60,000 रुपे का उन्होंने loan apply कर दिया 60,000 रुपे उनके account में transfer करने थे बड़ पूरे पैसे transfer नहीं किये company ने पहले ही 13,000 रुपी काट लिया गया और उनके account में आया कितना पैसा 47,000 तो यह company fraud होती है वो पहले ही पैसा काट लेती है जितने का amount आपको बोला जाता है जो loan का उससे भी कम पैसा दिया जाता है और जब आप पैसा नहीं देते हैं जब आप उनको बोलते हैं कि मेरे account में मैंने इतना loan apply किया था मेरे account में आये नहीं आपकी कोई भी बात नहीं सुनता है तो इस चीज से आपको सतर्क रहना है कि जो ये बोलते हैं कि 0% interest में loan ले लिजिए instant loan ले लिजिए without paper verification loan ले लिजिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है तो अब आप loan नहीं देंगे तो वो आपके खिलाब court में मामला दर्च कर देते हैं कि ये loan इन्हों फला बंदे ने लिया था आप ये पैसे वापस नहीं कर रहे हैं और नहीं EMI दे रहे हैं तो वो वहाँ पर अपना compensation भी मांगते हैं कि इन्हों ने loan ने दिया है तो अब हमें हमें हमारा compensation भी चाहिए वो आपको इस तरीके से harass करते हैं और दूसरी बात यह है कि अगर आपके पास कोई भी unknown link आता है loan apply के दिये या कोई message आता है या कोई phone call आता है तो ना तो कभी उनको OTP बताईएगा कभी OTP नहीं बताना कुछ भी और ना ही किसी unknown link पर click करना है ये बिल्कुल भी नहीं करना है और जो ऐसी company आउटी के बाई instant आपको loan दिया जाएगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है तो आप थोड़ा सा सतर करेए जागुरू करेए और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसी ही basic legal information देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरू करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत इंट्रस्टिंग टॉपिक के साथ एक basic legal information के साथ तब तक के लिए नमस्कार जाहिए